Hello everyone, myself Rakhi Shriwas.
Hello friends, today we will discuss about a computer language. Okay, उससे पहले मैं आपको बताऊंगी कि हम कोई भी लैंग्वेज को कैसे सीखते हैं। ओके, लैंग्वेज क्यों नेसेसरी होती है हमें? कम्युनिकेशन के लिए। ओके, जब हम कम्युनिकेट करते हैं one person to another person, तो हमें लैंग्वेज की ज़रूरत होती है। ओके, तो अब हम बात करते हैं कंप्यूटर की। तो उसी तरह से हमको कंप्यूटर से कम्युनिकेट करना है तो हमें तब भी एक लैंग्वेज की ही ज़रूरत होगी। ओके, तो आप सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि जब हम पर्सन टू पर्सन कम्युनिकेट करते हैं, ओके, तब सबसे पहले हम क्या सीखते हैं? सबसे पहले हम वर्ड सीखते हैं। ओके, वर्ड सीखते हैं, फिर उसके बाद में सेंटेंस बनाते हैं और फिर हम अपनी बात बताते हैं। क्लियर? उसी तरह से जब हम स्कूल में जाते हैं, क्लियर, कोई सी भी लैंग्वेज हम स्कूल में सीखते हैं, लिखना पढ़ना इस तरह से, तो हम सबसे पहले क्या सीखते हैं किसी भी लैंग्वेज में? जैसे आपने इंग्लिश लैंग्वेज सीखी होगी, ठीक है, आपने इंग्लिश लैंग्वेज सीखी है तो सबसे पहले आपने उसमें क्या सीखा होगा? अल्फ़ाबेट। ओके, अल्फ़ाबेट सीखे हैं आपने सबसे पहले। क्लियर? आप सबसे पहले उसमें अल्फ़ाबेट सीखते हैं, फिर देन आप क्या सीखते हैं अल्फ़ाबेट से? वर्ड्स बनाना सीखते हैं। क्लियर? फिर उन वर्ड से आप सीखते हैं सेंटेंसेस बनाना। ओके, सेंटेंसेस बनाना सीखते हैं। फिर देन सेंटेंसेस आप जब सीख जाते हैं तो आप सीखते हैं पैराग्राफ बनाना। ओके, पैराग्राफ पैराग्राफ जब आप सीख लेते हैं बनाना तो आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं, अपनी बात आप समझा सकते हैं किसी को भी। क्लियर? उसी तरह से जब हम कंप्यूटर लैंग्वेज की बात करते हैं, अब कंप्यूटर लैंग्वेज में हम बात करते हैं C language. Clear? C language जो होती है इसमें भी हम इसी तरह से कंप्यूटर से कम्युनिकेट करते हैं। ओके, c language में आप अल्फ़ाबेट नहीं, ओके, अल्फ़ाबेट की जगह आपको सीखना पड़ता है कैरेक्टर्स। इसमें होता है आपका कैरेक्टर्स। क्लियर? कैरेक्टर सीखना होता है आपको। इन कैरेक्टर्स को आप जब सीख जाते हैं तो फिर इससे आप बनाते हैं टोकन्स।
क्लियर? टोकन्स बनाने के बाद में फिर आप स्टेटमेंट बनाते हैं, जिसे हम इंस्ट्रक्शंस भी कहते हैं। स्टेटमेंट्स और इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस। क्लियर? अब जब हम इंस्ट्रक्शंस या स्टेटमेंट्स बनाना सीख जाते हैं तो हम क्या बना सकते हैं, एक पूरा प्रोग्राम। क्लियर? पूरा हम प्रोग्राम बना सकते हैं और इस प्रोग्राम को बनाकर हम कंप्यूटर से जो भी आपका वर्क करवाना चाहते हैं वो वर्क करवा सकते हैं। ओके, जो भी हम, जैसे हम उसे एडिशन करवाने के लिए कह सकते हैं, सब्ट्रैक्शन, जो भी एज इट इज़ आप जो प्रोग्राम में प्रोसेस के लिए ऑपरेशंस डालते हैं वो आपको कंप्यूटर परफॉर्म करके देता है वो वर्क। क्लियर? तो इस तरह से हम लैंग्वेज जो होती है कंप्यूटर की C language, उसमें ये प्रोसेस फॉलो करते हैं। सबसे पहले कैरेक्टर्स, फिर देन उसके बाद टोकन। टोकन बनाना जब सीख जाते हैं तो हम स्टेटमेंट बनाते हैं। स्टेटमेंट को ही इंस्ट्रक्शंस भी कहते हैं जो हमें कंप्यूटर को देना होती है। ओके, फिर उसके बाद में हम पूरा प्रोग्राम क्रिएट करते हैं उन इंस्ट्रक्शंस से। क्लियर हुआ? अब मैं आपको बताती हूँ कि what is characters in C language. Okay, characters आपके क्या होते हैं, कैरेक्टर्स। क्लियर? अब इसमें सबसे पहले होते हैं अल्फ़ाबेट्स। कैरेक्टर्स में होते हैं अल्फ़ाबेट्स। ओके, सबसे फर्स्ट अल्फ़ाबेट्स, कैरेक्टर्स में सबसे पहले होता है अल्फ़ाबेट्स। अब अल्फ़ाबेट्स टू टाइप्स में होते हैं। एक तो होता है lower case, lower case alphabets letter. Okay, इसमें A to B up to Z तक होता है। And another is upper case. Okay, upper case letters होते हैं, ये होते हैं ए बी इस तरह से जेड। ओके, अब उसके बाद में कैरेक्टर्स में ही होता है सेकंड थिंग आपकी डिजिट्स। डिजिट्स होती है। अब डिजिट्स में भी आपकी होती है जीरो वन टू से लेकर नाइन तक, ये डिजिट्स का यूज़ करते हैं। ओके, हम कैरेक्टर्स में। फिर नेक्स्ट होता है इसमें कैरेक्टर्स में ही स्पेशल सिंबल्स।
स्पेशल सिंबल्स। अब स्पेशल सिंबल्स कौन-कौन से हो सकते हैं आपके, जैसे asterisk sign, okay, underscore, फिर ampersand sign, tilde sign, okay, parenthesis, curly brackets, ये स्टेप्स हैं, okay, commas, double inverted commas etcetera, okay, ये सब होते हैं। मैंने पूरे नहीं यहाँ पे लिखे हैं, ये सब होते हैं। ओके, क्लियर। तो आपको कैरेक्टर्स क्लियर हुआ है। इसमें क्या-क्या होता है, अल्फ़ाबेट्स, लोअर केस लेटर्स होते हैं A to Z, upper case letters होते हैं ए टू जेड, फिर डिजिट्स होती है जीरो से लेके नाइन तक। उसी तरह से स्पेशल सिम्बॉल्स होते हैं, asterisk, underscore, ampersand, tilde sign, फिर parenthesis, curly brackets, square brackets, okay, double inverted, uh, commas etcetera. Clear. अब हम बात करते हैं टोकन्स की। ओके, टोकन्स। अब यही जो आपके कैरेक्टर्स होते हैं, कैरेक्टर से मिलकर बनता है आपका टोकन। क्लियर। अब टोकन्स भी आपके फोर टाइप्स के होते हैं, इनके टाइप्स भी हैं फोर। तो सबसे पहले होता है आपका constant tokens. Constant tokens, clear. एक एक करके मैं बताऊंगी आपको कांस्टेंट टोकन्स। फिर सेकंड होता है आपका वेरिएबल टोकन, वेरिएबल टोकन्स। फिर नेक्स्ट है आपका ऑपरेटर टोकन। एक एक करके हम डिस्कस करेंगे इनके बारे में। एंड फोर्थ है आपका कीवर्ड टोकन, कीवर्ड टोकन्स। क्लियर। ये फोर टाइप्स होते हैं tokens, constant token, variable token, operator token and keyword token. Clear. अब इसमें देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कांस्टेंट टोकन की। क्लियर। ये जो होता है हमारा कांस्टेंट टोकन, ये अगेन हमारे फाइव टाइप्स के होते हैं। क्लियर। तो मैं इसको आपको बताती हूँ। कांस्टेंट टोकन, ओके, हमारा फर्स्ट है कांस्टेंट टोकन। कांस्टेंट टोकन में सबसे फर्स्ट होता है इंटीजर कांस्टेंट, इंटीजर कांस्टेंट।
ओके, आपको इंटीजर तो पता ही है। ओके, नंबर्स में जो होते हैं जैसे three, twenty four, one hundred twelve, like this, इस तरह के होते हैं इंटीजर, इंटीजर कांस्टेंट। और कांस्टेंट से भी आपको पता है, कांस्टेंट का मतलब होता है जिनको हम चेंज नहीं कर सकते। ओके, जिनकी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है। ओके, कंप्यूटर में भी हम ऐप जब प्रोग्राम बनाते हैं तो ये टोकन जब हम यूज़ करते हैं तो हम एग्जीक्यूशन टाइम पर चेंज नहीं कर सकते हैं, इनकी वैल्यू रहती है कांस्टेंट। क्लियर? ये होते हैं इंटीजर कांस्टेंट जिनकी वैल्यू इंटीजर में होती है। ओके, फिर नेक्स्ट होता है second float constant. Float constant, okay, इसे हम डेसिमल कांस्टेंट भी कहते हैं, डेसिमल कांस्टेंट। ओके, क्योंकि इसकी वैल्यूज़ पॉइंट में आती हैं, लाइक जैसे one point five, twenty three point six three, इस तरह से। ओके, इसकी वैल्यू डेसिमल में होती है, पॉइंट्स में, इसलिए इसे फ्लोट कांस्टेंट या डेसिमल कांस्टेंट भी कहते हैं। फिर नेक्स्ट होता है हमारा third number character constant. Character constant, okay, अभी जो आपका कैरेक्टर कांस्टेंट है इसमें एक सिंगल कैरेक्टर हम लेते हैं और वो भी सिंगल कोट के अंदर। ये जैसे हमने ये लिया ए, ओके, अब ये सिंगल कोट के अंदर हम या तो अल्फ़ाबेट भी ले सकते हैं या कोई डिजिट भी ले सकते हैं या इस तरह से, तो ये भी एक कांस्टेंट ही माना जाएगा, constant value. Okay, character constant आपका कोई आप सिंबल भी ले सकते हैं ये इस तरह से, लेकिन किस में लेना है आपको, सिंगल कोट में लेना है। ओके, तो ये सब चीज़ें आती हैं आपकी कैरेक्टर कांस्टेंट में। क्लियर? अब फोर्थ है आपका string constant. String constant, okay, string constant आपके नंबर ऑफ कैरेक्टर से मिलके जो बनता है, और इसे हम किसमें लिखते हैं, डबल कोट के अंदर। ये देखिए, ये डबल कोट के अंदर अगर हमने ये राइट डाउन कर दिया, जैसे A B C, number of alphabets, ये देखिए हमने राइट डाउन कर दिया ए बी सी, या किसी का नाम है हमने राइट डाउन कर दिया, तो ये क्या कहलाएगी आपकी, एक स्ट्रिंग कहलाएगी। ठीक है, उसी तरह से अगर डबल कोट में हमने कोई नंबर्स डाल दिए, जैसे वन टू और उसके साथ अल्फ़ाबेट्स भी ले लिए तो भी ये पूरा हमारा एक स्ट्रिंग ही होगा। ये स्ट्रिंग कांस्टेंट है, हमने ये एक स्ट्रिंग कांस्टेंट लिया। ओके, अगर हमने कोई सिंगल अल्फ़ाबेट लिया है और वो भी डबल कोट के अंदर, तो वो भी एक स्ट्रिंग ही होगी। क्लियर? तो पहचान क्या है, कैरेक्टर कांस्टेंट में हमको सिंगल कोट के अंदर लेना है वैल्यूज़ और स्ट्रिंग कांस्टेंट में वैल्यूज़ डबल कोट के अंदर लेना है। क्लियर? अब नेक्स्ट है fifth number, logical constant. Logical constant, okay. अब लॉजिकल कांस्टेंट में क्या होता है, इसमें ट्रू और फॉल्स दो वैल्यूज़ होती हैं, ट्रू और फॉल्स। क्लियर? ट्रू और फॉल्स में आप समझते हैं कंप्यूटर कौन सी लैंग्वेज समझता है, बाइनरी लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज। इसमें ट्रू फॉल्स, ज़ीरो और वन वैल्यू होती है। क्लियर? इस तरह से तो ये लॉजिकल कांस्टेंट होते हैं। अब लॉजिकल कांस्टेंट भी आपके अलग-अलग हैं, आगे मैं आपको बताऊंगी जब भी नेक्स्ट लेक्चर बनाऊंगी। क्लियर? तो अभी हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट है वेरिएबल टोकन। ओके, अब देखते हैं हम वेरिएबल क्या होते हैं। Clear? Variable token, variables token is such a quantity. अब आप बात कर रहे हैं वेरिएबल की। ओके, वेरिएबल का मतलब होता है चेंज होना। ओके, हम इसकी जगह पे कोई भी वैल्यूज़ प्लेस कर सकते हैं। ओके, तो variables is such a quantity which can change during execution of program. Okay, और जब भी हम कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो हमें सबसे पहले उसका मेमोरी में साइज़ देना होता है। ओके, और साइज़ किससे हम डिफाइन करेंगे? डेटा टाइप से। ओके, तो C language में हमें अलग-अलग डेटा टाइप का यूज़ करना पड़ता है वेरिएबल्स को साइज़ देने के लिए। जैसे हम, हम बात करते हैं इंट। क्लियर? तो इंट ये आपका एक डेटा टाइप है। हमने कोई एक वेरिएबल लिया है ए, इसको हमने इंट डेटा टाइप में लिख दिया है। यहाँ पे हमने सेमीकोलन लगाया। C language में हम हर एक स्टेटमेंट का एंड कैसे करते हैं? सेमीकोलन से। ठीक है, जितने भी स्टेटमेंट आप राइट डाउन करते हैं उसके लास्ट में आपको सेमीकोलन का यूज़ करना होता है। तो आप देखिए यहाँ पे हमने एक वेरिएबल है हमारा ए, उसका डेटा टाइप दे दिया है हमने इंट। मीन्स इस वेरिएबल ए में हमें इंटीजर टाइप की वैल्यू स्टोर करनी है। ओके, और कंप्यूटर में हमको पता है जो इंट डेटा टाइप होता है उसका साइज़ होता है टू बाइट्स का। ओके, टू बाइट्स का ये मैं आपको आगे बताऊंगी कि इंट के लिए टू बाइट्स यूज़ होती है। इंट के लिए कितनी बाइट्स यूज़ होती है? टू बाइट्स। उसी तरह से कैरेक्टर जो डेटा टाइप होता है उसके लिए वन बाइट यूज़ होती है। और फ्लोट होता है जिसमें डेसिबल वैल्यूज़ स्टोर होती हैं, ये डेटा टाइप्स हैं। ऐसे हमारे बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो फ्लोट में आपको फोर बाइट्स, तो हम इस तरह से एक साइज़ प्रोवाइड कर देते हैं अपने वेरिएबल को, किसमें, इस साइज़ की वैल्यू और वो भी इंटीजर आपकी स्टोर होगी। क्लियर? तो ये होते हैं आपके वेरिएबल टोकन्स। तो इसमें आप फ्लोट कोई भी वेरिएबल आप लिख सकते हैं अल्फ़ाबेट्स में। ओके, जैसे हमने लिख दिया है यहाँ पे बी, कोई भी लिख सकते हैं। क्लियर? अब इसके कुछ रूल्स होते हैं। क्लियर? आप इस तरह से ये कैरेक्टर टाइप भी ले सकते हैं, सी डी जो भी है, और स्मॉल लेटर्स में आपको ये लेना होता है। ठीक है, वेरिएबल्स। तो मैं आपको रूल्स बताती हूँ सबसे पहले वेरिएबल टोकन्स के। तो सबसे फर्स्ट है ये स्टार्ट होना चाहिए, okay, begins with a letter, okay, letter और अल्फ़ाबेट, किसी भी अल्फ़ाबेट या लेटर से स्टार्ट होना चाहिए। ओके, जैसे आपने कुछ भी नाम लिया है, यहाँ पे देखिए इंटीजर ए वन लिया है आपने, ठीक है, इंटीजर ए वन ये आपका एक वेरिएबल है, तो ये करेक्ट है। बट अगर आपने इस तरह से लिया इंटीजर वन ए, अगर इस तरह से लिया है तो दिस इज़ रॉन्ग वे। हमेशा जो आपका वेरिएबल नेम है वो स्टार्ट होना चाहिए किससे, विद अ लेटर और अल्फ़ाबेट। क्लियर? उसी तरह से नेक्स्ट है इसके लिए rule, its length should not more than eight characters. Okay, इसकी लेंथ जो होती है एट कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ओनली एट कैरेक्टर्स ही लेता है ये। ओके, एट कैरेक्टर्स ही रहता है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्लियर? ये एट कैरेक्टर्स होना चाहिए, इससे कम हो सकती है पर एट कैरेक्टर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए वेरिएबल्स नेम की लेंथ। ओके, फिर now third rule is अब ये जो वेरिएबल नेम जो भी हम देंगे वो कोई कीवर्ड नहीं होना चाहिए। Okay, should not be a keyword और रिजर्व कीवर्ड। आपको पता है कीवर्ड मीन्स जो आपके डेटा टाइप्स होते हैं, इंट, फ्लोट, ये सब नहीं होना चाहिए। ओके, जैसे आपने दे दिया इंटीजर, ये डेटा टाइप तो है ही, आपने यहाँ पे दे दिया है इंट, तो ये एक वेरिएबल नहीं हो सकता है। ओके, इसमें आप कुछ भी चेंज करके अलग दे सकते हो नाम, ए बी सी वगैरह। ओके, तो आपका ये कीवर्ड या रिजर्व कीवर्ड नहीं होना चाहिए, reserve word. Okay, data types का नाम नहीं होना चाहिए यहाँ पर। आप जब भी वेरिएबल नेम दें तो अल्फ़ाबेट से आपको स्टार्ट करना है और उसकी लेंथ मोर देन एट कैरेक्टर्स नहीं होना चाहिए। क्लियर? नाउ नेक्स्ट है फोर्थ नंबर। अब जब भी आप कीवर्ड का नेम देते हैं तो उसमें कोई स्पेस भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, जो स्पेस हम बीच में रखते हैं ना, space are not allowed in variables name. Variables name means जैसे देखिए आपने दिया है इंट, जैसे आपने कुछ नाम दिया है ए बी, ये आपने इस तरह से दिया है, बीच में स्पेस दे दी है, तो ये सपोर्ट नहीं करता। ओके, इस तरह से नहीं होना चाहिए। आप अगर देना ही चाहते हैं तो आप इस तरह से दे सकते हैं, int a underscore b, underscore आप लगा सकते हैं। ओके, होता है ना कुछ में, जैसे आपने दिया कैरेक्टर, स्कूल नेम या स्टूडेंट नेम, आप तो इस तरह से लिख सकते हैं, स्टूडेंट अंडरस्कोर करके नेम, अगर अलग-अलग आपको थोड़ा सा बताना है तो। क्लियर? बट अगर आपने बीच में स्पेस दे दिए तो ये सपोर्ट नहीं करता है। ओके, तो आपका इस तरह से वेरिएबल नेम होना चाहिए, बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए। ओके, क्लियर है? नेक्स्ट है कीवर्ड टोकन। ओके, अब कीवर्ड टोकन क्या होते हैं? C language में टोटल थर्टी टू keywords हैं जो कि प्री डिफाइन है। ओके, क्या है? प्री डिफाइन है।
ये प्री डिफाइन होते हैं और ये होते हैं जैसे ऑटो, क्लियर? मैं पूरे नहीं बताऊंगी यहाँ पे, कुछ एक ही बताऊंगी। ऑटो, ब्रेक, ये सभी हम प्रोग्राम में यूज़ करेंगे। ओके, डिफ़ॉल्ट, डू, ओके। और अभी तक तो मैंने आपको बताया है इंट, फ्लोट, क्लियर, फिर सी एच ए आर, इस तरह से static, size, size to, if, long, okay. तो ये सब होते हैं, गो टू, शॉर्ट, ये इस तरह के, वाइल। तो ये टोटल होते हैं आपके thirty two keyword tokens. Okay, keywords होते हैं थर्टी टू। अब इनका यूज़ हम प्रोग्राम में स्पेशल केस में ही करते हैं। जैसे कोई वेरिएबल है आपका, उसको हमको साइज़ देना है, तो अगर इंटीजर टाइप का हमें वेरिएबल लेना है तो हम इंट का यूज़ करेंगे। अगर डेसिमल टाइप का कोई वेरिएबल लेना है हमें तो हम उसमें किसका यूज़ करेंगे, फ्लोट कीवर्ड का यूज़ करेंगे। ओके, क्लियर? तो हम इसमें डेसिमल टाइप की वैल्यू स्टोर करा सकते हैं। उसी तरह से अगर कोई कैरेक्टर वैल्यू हमें स्टोर करानी है किसी वेरिएबल में तो हमें सी एच ए आर का यूज़ करना होगा। क्लियर? तो आपको ये सब ध्यान में रखना है। ओके, क्लियर? अब next operator token. Okay, operators तो आप सबको पता है क्या होता है। ऑपरेटर्स ऐसे सिंबल्स होते हैं जैसे प्लस, माइनस। ओके, अब इसमें मल्टीप्लाई नहीं होता है, C language में होता है एस्ट्रिक साइन। क्लियर? और डिवीज़न की जगह ये साइन होता है। क्लियर? तो ऑपरेटर्स आपको पता है ऐसे सिंबल होते हैं जिसका यूज़ किसी भी एक्सप्रेशन में जब हम करते हैं तो उसे सॉल्व करते हैं हम। ओके, मतलब ऑपरेटर एक ऐसा सिंबल होता है जो कि हमारे कंप्यूटर को ये बताता है कि हमें ऑपरेंड्स पर या वेरिएबल्स पे कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है। ओके, ऑपरेटर्स का हम यूज़ करके कोई भी अरिथमेटिकल ऑपरेशन, लॉजिकल ऑपरेशन, ये सब हम परफॉर्म कर सकते हैं। ओके, तो ये इनकी थ्री कैटेगरीज होती हैं।
ओके, जैसे पहले सबसे पहले देखिए आप, जैसे ए प्लस बी, ये आपके दो वेरिएबल हैं, क्लियर। तो इनमें हम कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं? प्लस ऑपरेशन। अगर मैं इस तरह से लिख देती हूँ ए माइनस बी, तो हम कौन सा ऑपरेशन इसमें परफॉर्म कर रहे हैं? माइनस सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन। और अगर इस तरह से मैंने राइट डाउन किया है ए एस्ट्रिक बी, तो हम यहाँ पे कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं? मल्टीप्लाई का। ओके, तो इसी तरह से हमें ऑपरेशन परफॉर्म करने होते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि कैटेगरीज क्या होती हैं। ऐसे मैं अभी ऑरली बता रही हूँ, उसको पूरा डिस्क्राइब नहीं करूँगी। मेरा नेक्स्ट वीडियो जो मैं डालूँगी उसमें ये सब मैं बताऊँगी। अब इनकी थ्री कैटेगरीज होती हैं। तो इसमें फर्स्ट होता है unary operators. Okay, unary operators क्या होता है? सिर्फ सिंगल वन ऑपरेंड्स पर ये परफॉर्म होता है। ओके, जैसे कोई भी वेरिएबल है उसमें मैं प्लस या माइनस एक ही ऑपरेटर यूज़ करूँगी। ओके, ये यहाँ पे देखिए, और हमारा ऑपरेंड्स भी वन ही होगा, इसका नाम से ही पता चलता है यूनरी सिंगल ऑपरेटर। ओके, उसी तरह से सेकंड होता है, ये मैं आपको डिस्क्राइब बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में मेरे। ओके, बाइनरी ऑपरेटर्स नेक्स्ट होते हैं binary operators. Binary operators means जिसमें दो वेरिएबल्स होते हैं। ओके, उन पे जब मैं कोई ऑपरेशन करना चाहूँ, परफॉर्म करूँ, ठीक है, तो यहाँ पे दो ऑपरेंड्स हैं, उन पे मैंने यहाँ पे वन ऑपरेटर लगा दिया ए प्लस बी। ठीक है, तो ये होता है बाइनरी ऑपरेटर्स, यहाँ पे यूज़ होते हैं। उसी तरह से एक होता है ternary operators. Okay, ternary operators ये जो है एक ही समय में थ्री ऑपरेंड्स पर वर्क करता है। ओके, ये ऑपरेटर, तो इसमें जो कंडीशनल आपका ऑपरेटर होता है, ये कंडीशनल ऑपरेटर, इसका यूज़ करते हैं हम। ठीक है, इसको कॉलन कहते हैं। मैं आपको ये सब बाद में बताऊंगी। ठीक है, इससे पहले हम देखते हैं एक छोटा सा प्रोग्राम। अभी तक हमने ये देखा ना बेसिक, तो हम, हम एक छोटा सा प्रोग्राम बनाते हैं। क्लियर? क्योंकि देखिए हमने अभी तक क्या क्या देखा। सबसे पहले तो हमने कैरेक्टर्स देखे, ठीक है, कैरेक्टर्स देखे क्या क्या होते हैं C language में। फिर उसके बाद में हमने टोकन्स देखे, ठीक है, टोकन्स देख लिए। अब हम स्टेटमेंट बनाएंगे, क्या बनाएँगे? स्टेटमेंट और इंस्ट्रक्शंस, और उन्हीं से मिलके हमारा एक प्रोग्राम क्रिएट हो जाएगा। क्लियर? तो आपको मैं यहाँ पे बताती हूँ, जब भी हम C language में स्टेटमेंट लिखते हैं, ओके, ये जो मैंने आपको टोकन्स में सब बताया है ना, तो हम जो भी स्टेटमेंट राइट डाउन करेंगे तो उसके लास्ट में हमको ये इस तरह का सेमी कॉलन लगाना होगा, ठीक है, तो ही वो हमारा एक स्टेटमेंट होगा। और यही बहुत सारे स्टेटमेंट मिलके हमारा क्या बनाते हैं, एक प्रोग्राम बनाते हैं। तो आइए मैं सबसे पहले आपको एक छोटा सा प्रोग्राम बना के बताती हूँ। Okay, clear? In C language में जब भी हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं बनाना, ठीक है, तो हमको टर्बो C compiler की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हमें वो सबसे पहले अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करना होता है और उसमें ही हम ये प्रोग्राम टाइप करते हैं। तो अभी तो मैं आपको ये पेपर पर बना के बताती हूँ, ठीक है। देखिए, सबसे पहले इसमें हमें इसे कहते हैं हैश, ठीक है। ये आपकी एक हेडर फाइल होती है, इसे हमें इंक्लूड करना होता है, हैश इंक्लूड, ठीक है, इस तरह से S T D O dot H, ये सब स्मॉल लेटर में ही लिखे जाएँगे आपके, ओके। अब यहाँ पे देखिए हमने हेडर फाइल इंक्लूड की है। अब S T D O dot H ये क्या है, ठीक है, इसे कहते हैं स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फाइल, और ये डॉट एच इस हेडर फाइल का एक्सटेंशन होता है, ठीक है। स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट जो हम इसमें यूज़ करेंगे printf और स्कैनएफ इस प्रोग्राम में, वो सब उसकी डेफिनेशन इस हेडर फाइल S T D O dot में डॉट एच में डिफाइन होती है, ओके। इसलिए हमको ये यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम ये हेडर फाइल यूज़ नहीं करें तो हम printf and scanf अपने प्रोग्राम में यूज़ नहीं कर सकते, और printf and scanf ही C language में इम्पॉर्टेंट होते हैं। इसी से हम कोई भी वैल्यू को इनपुट कराते हैं और उसका आउटपुट स्क्रीन पर देखते हैं, क्लियर। उसके बाद आती है एक और हेडर फाइल, ये भी इम्पॉर्टेंट है, hash include conio dot H, okay. ये होता है आपका conio dot H means console input output header file, ठीक है। इस कॉनियो डॉट एच में आपके गेट सी एच और C L R S C R function define होते हैं। ओके, ये सब प्री डिफाइन है, उनकी डेफिनेशन इस हेडर फाइल में होती है। अगर हम ये हेडर फाइल यूज़ कर रहे हैं कॉर्निया डॉट एच, तो हम C L R S C R जो कि स्क्रीन को क्लियर करता है। ओके, अगर पहले से कुछ स्क्रीन पर आउटपुट होता है तो उसको हमको क्लियर करके और न्यू स्क्रीन देता है, और जो हमारा नया आउटपुट है उसको प्रिंट करता है। और गेट सी एच क्या होता है आपका, वो हमारा जो भी करंट आउटपुट होता है उसको होल्ड करके रखता है स्क्रीन पर। ओके, क्लियर। तो आइए देखिए, हमने ये दो हेडर फाइल इंक्लूड कर दी है। अब आपको ये समझ में आ गया होगा, S T D dot H मतलब standard input output header file and conio dot H console input output header file. Clear. अब इसमें होता है मेन फंक्शन, इसको मैं लिखती हूँ यहाँ पे वॉइड मेन। क्लियर। अब ये मेन फंक्शन क्या होता है, ठीक है, करली ब्रैकेट ओपन किया है हमने। मेन फंक्शन जैसे आपके लिए कोई भी गाड़ी है, कार है, ठीक है, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है, ड्राइवर, जो कि उसको चलाता है। ठीक है, बिना ड्राइवर के तो कार नहीं चलेगी। क्लियर। तो उसी तरह से C language में ये आपका मेन फंक्शन होता है, ये एक ड्राइवर की तरह ही वर्क करता है। इसी मेन फंक्शन के अंदर हम सारे इंस्ट्रक्शंस लिखते हैं, ठीक है, और तभी वो Execute होते हैं। क्लियर। तो हमने लिखा है वॉइड मेन। अब यहाँ पे वॉइड का मतलब है कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं होगी। ओके, नथिंग इज रिटर्न। अब देखिए इसमें सबसे पहले हमको क्या करना है, यहाँ पे मैं देखिए स्क्रीन को क्लियर करने के लिए हमने यहाँ पे कॉर्निया डॉट एच यूज़ किया है, तो हम यहाँ पे ये फंक्शन यूज़ कर सकते हैं C L R S C R. ये सब स्मॉल फॉर्म में ही लिखना है आपको, ठीक है, सारे स्मॉल लेटर्स ही होना चाहिए। ये पैरेंथेसिस हम लगाते हैं, कोई भी स्पेस नहीं देना है आपको। सेमी कॉलन से एंड किया, ये हमारा एक स्टेटमेंट हुआ। अब नेक्स्ट स्टेटमेंट हम क्या लेंगे, इंटीजर I N T int, ठीक है। अब वेरिएबल अगर हम एडिशन का परफॉर्म कर रहे हैं, कोई प्रोग्राम लिख रहे हैं, तो हमें थ्री वेरिएबल्स चाहिए। या तो आप एक के नीचे एक करके भी ले सकते हैं या एक साथ भी ले सकते हैं उनको इस तरह से A comma B comma C. और ये एक स्टेटमेंट हमारा हुआ, तो हम इसको एंड किससे करेंगे, with semicolon. Clear, A B C. तो इसमें हमने थ्री वेरिएबल्स क्यों लिए हैं, क्योंकि हम इन दो वेरिएबल्स में तो वैल्यू इनपुट करेंगे और जो वैल्यू इनपुट होगी फिर ऑपरेशन परफॉर्म होगा और फिर हमारा जो आउटपुट आएगा वो नेक्स्ट जो थ्री थर्ड वेरिएबल है उसमें आएगा। तो इसलिए हमने थ्री वेरिएबल्स लिए। क्लियर? अब देखिए ये हमारे दो स्टेटमेंट यहाँ पर हो गए हैं। अब क्या करना है हमें, सबसे पहले वैल्यू इनपुट कराना है। अब वैल्यू इनपुट कराना है तो सबसे पहले हमको क्या करना होगा, printf और स्कैनएफ का यूज़ करना होगा। ठीक है, स्कैनएफ का यूज़ करके ही हम क्या करेंगे, वैल्यू को इनपुट कराएंगे। अब उससे पहले अगर हमको वैल्यू इनपुट कराना है तो हमें स्क्रीन पर ये भी शो करना होगा कि प्लीज़ वैल्यू डालिए। ठीक है, तो उसके लिए हम ये लिखते हैं, देखिए सब स्मॉल में ही आपको लिखना है, printf, कोई भी बीच में स्पेस नहीं देना है, पैरेंथेसिस लगाना है। अब ये डबल कोट, डबल कोट के अंदर हम जो भी स्टेटमेंट डालेंगे वो एज इट इज़ स्क्रीन पर प्रिंट होगा। ओके, तो हम यहाँ पे लिखते हैं एंटर वैल्यू ऑफ ए। ठीक है, यहाँ पे आप ऐसा कॉलन लगा सकते हैं, सेम एज इट इज़ ही स्क्रीन पर प्रिंट होगा आपका। पैरेंथेसिस क्लोज करेंगे, फिर ये सेमी कॉलन। तो ये हमारा एक स्टेटमेंट फिर से हमने एक लिखा। ठीक है, यहाँ पे अब हमको देखिए ये इंस्ट्रक्शन हमको दिखेगा enter value of A screen पर। अब हमें वैल्यू इंसर्ट करानी होगी तो उसके लिए स्कैनएफ हमको लेना होगा, scanf function. Okay, scanf function हमने लिया, फिर से अगेन डबल कोट के अंदर अब हमें स्कैनएफ में किस टाइप की वैल्यू एंटर कराना है, इंटीजर टाइप की। तो हमें यहाँ पे इंटीजर के लिए परसेंट डी का यूज़ करना है। ठीक है, यहाँ पे परसेंट का साइन लगा के डी। अगर यहाँ पे फ्लोट वैल्यू, अगर हम फ्लोट लिखते हैं, फ्लोट डेटा टाइप, ठीक है, डेटा टाइप मैं आपको बाद में बताऊंगी। फ्लोट अगर डेटा टाइप लेते हैं हम इन वेरिएबल्स के तो यहाँ पे परसेंट एफ लिखना होता। अगर कैरेक्टर सी एच ई आर लेते हैं यहाँ पर तो यहाँ पे परसेंट सी लिखना होता। क्लियर? अभी हमने इंटीजर लिया है तो हमने परसेंट डी यहाँ पे राइट डाउन किया है। ठीक है, फिर इसको डबल कोट क्लोज किया, अब कॉमा, अब ये हमने लगाया यहाँ पे एम परसेंट और ए। इसका मतलब क्या हुआ कि जो, जो भी वेरिएबल है हमारा ए, ए वेरिएबल है, उसका ये है एड्रेस। तो जो भी हम वैल्यू इंसर्ट करेंगे या इनपुट करेंगे तो वो ए के एड्रेस पर ही जाकर स्टोर होगी। क्लियर? अब यहाँ पे सेमी कॉलन नहीं लगाएंगे तो एरर आ जाएगी। ओके, तो ये सेमी कॉलन लगाना ज़रूरी है। तो ये हमारा नेक्स्ट स्टेटमेंट हुआ। अब हमने ए की वैल्यू इंसर्ट करवा दी, उसी तरह से आपको बी की वैल्यू भी इंसर्ट कराना है। तो फिर से अगेन हम राइट डाउन करेंगे printf डबल कोट के अंदर एंटर value of b, clear, semicolon. अब इसी तरह से स्कैनएफ के लिए करेंगे हम। स्कैनएफ इंटीजर वैल्यू इसलिए percent d double quote close comma M percent B, B के एड्रेस पर ये वैल्यू अब जाके स्टोर होगी। ओके, अब हमने दोनों वैल्यूज़ एंटर करवा देंगे। अब उसके बाद में ऑपरेशन हमें क्या करवाना है, प्लस करवाना है, माइनस करवाना है, तो वो लिखेंगे। अब किस वेरिएबल के अंदर ये दोनों प्लस होके जाएंगे, यहाँ पे देखिए ए प्लस बी, ये दोनों की वैल्यू प्लस होके किसके अंदर जाएगी, सी वेरिएबल के अंदर। तो इस तरह से हमें लिखना पड़ेगा C equal to A plus B, again semicolon. ये हमारा एक स्टेटमेंट हुआ, ठीक है। यहाँ पे हमने ऑपरेशन परफॉर्म करवाया है ऑपरेटर्स के थ्रू, प्लस ऑपरेटर के थ्रू, और ये हमारा इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों की वैल्यूज़, इन दोनों के जो भी एड्रेस पर वैल्यूज़ थी वो प्लस होगी और किसके अंदर जाएगी, सी के अंदर, ठीक है, क्लियर। अब ये जो सी के अंदर वैल्यूज़ गई है हमारी प्लस होके, अब उसको हमको प्रिंट कराना होगा स्क्रीन पर, तभी हमें रिजल्ट पता चलेगा, ठीक है। तो उसके बाद में हमें नेक्स्ट स्टेटमेंट लिखना होगा आउटपुट प्रिंट कराने के लिए, printf. अब हमारा एडिशन क्या आया है तो हमें लिखना पड़ेगा एडिशन इज इक्वल टू, ठीक है, इक्वल टू साइन। अब वैल्यू आएगी हमारी इंटीजर में ही आएगी, ठीक है, क्योंकि हमने जो सी वेरिएबल है वो भी इंटीजर टाइप का ही लिया है। तो एडिशन इज इक्वल टू, ये तो एज इट इज़ प्रिंट होगा। अभी जो परसेंट डी हम डालते हैं यहाँ पे, इस परसेंट डी की जगह पे हमारा जो आंसर का रिजल्ट है वो आएगा। क्लियर, डबल कोट क्लोज, ठीक है, परसेंट डी, और किसकी वैल्यू आएगी, जो सी में आई है अब वैल्यू वो आएगी, ठीक है, यहाँ पे क्लियर। और लास्ट में सेमी कॉलन, ये हमारा नेक्स्ट स्टेटमेंट। क्लियर। अब स्क्रीन को हमें होल्ड करके रखना है ताकि रिजल्ट शो हो सके, तो हमें यहाँ पे यूज़ करना होगा गेट सी एच का, गेट सी एच फंक्शन, ठीक है। पैरेंथेसिस लगाते हैं यहाँ पे गेट सी एच लिख के और सेमी कॉलन, ठीक है। उसके बाद में वॉइड मेन का जो करली ब्रैकेट हमने ओपन किया था ये हमने यहाँ पे क्लोज कर दिया, ठीक है। ये देखिए क्लोज कर लिया करली ब्रैकेट। आपको ये ध्यान में रखना है कि हम जितने भी करली ब्रैकेट अगर लगाते हैं तो उतने ही हमें क्लोज भी करना होता है। क्लियर। तो ये हमारा जो वॉइड मेन है ये पूरा प्रोग्राम हमने बना दिया, ठीक है। अब इसे आपको कंप्यूटर पर रन करके देखना है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले तो अगर ये प्रोग्राम है, ठीक है। तो सबसे पहले तो एरर चेक करनी होगी, ठीक है। एरर चेक करने के लिए आपको अल्टर एरर एरर चेक करने के लिए alter plus F nine press करना होता है, ठीक है, कंप्यूटर में। और फिर अगर कोई एरर नहीं होती है, अगर एरर बाय चांस होती है तो हम उसे करेक्ट करेंगे, ठीक है। और अगर एरर नहीं होती है तो फिर रन करना है प्रोग्राम को, आउटपुट तभी आएगा, ठीक है, जब रन करेंगे। तो इसको हम रन करेंगे, कंट्रोल प्लस एफ नाइन प्रेस करेंगे तो रन होगा, ठीक है। रन होगा तो आपको किस तरह से आउटपुट मिलेगा, सबसे पहले वो पूछेगा enter value of A, clear, इस तरह से वैल्यू पूछेगा। फिर आप कोई भी वैल्यू दे देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में अगेन जब आप नेक्स्ट बटन दबाएंगे तो वो पूछेगा एंटर वैल्यू ऑफ बी, फिर आप बी की वैल्यू दे देंगे। फिर आप जब नेक्स्ट और एंटर एक बटन प्रेस करेंगे तो आपको रिजल्ट दे देगा फिर, ठीक है, एडिशन इज इक्वल टू जो भी आंसर है वो, ठीक है। और जब तक आप एंटर प्रेस नहीं करेंगे तब तक ये रिज़ल्ट को होल्ड करके रखेगा। क्यों? क्योंकि हमने इस प्रोग्राम में गेट सी एच का यूज़ करा है। और जब भी हम इसी प्रोग्राम को अगर बार बार रन करते हैं तो बार बार हमसे वो ये पूछेगा, ठीक है, क्लियर। और पुराना वैल्यू इसमें नहीं दिखाएगा। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे C L R S C R clear screen function का यूज़ किया है। अगर हम ये फंक्शन का यूज़ नहीं करते तो हमें पुराना आउटपुट भी दिखता। Clear? Okay, I hope friends आप इसे रन करके देखिए और फिर मुझे बताइए, ठीक है, आपको कितना समझ में आया है। क्लियर? और फिर अगर ये आपका सक्सेस हो जाता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए एंड शेयर करिए। Okay, thank you.